हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GS Tales पर। मैं ही दिवाकर और हाजिर हूँ घटना चक्र 2023 का जो सीरीज चल रहा है उसका अगला पार्ट, जिसमें कि हम सबसे पहले indian geography डिस्कस कर रहे हैं। इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे भारत के सभी द्वीप एंड द्वीप समूह। तो जो लोग पहले से देख रहे हों, परिचित हों पहले से, या जो लोग नए हों, वीडियो का कंटेंट देख के ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भारत के द्वीप एंड द्वीप समूह। इसमें बस एक हल्का सा रिमाइंडर है कि ये सिर्फ कॉपी पेस्ट नहीं है घटना चक्र 2023 का, इसमें काफ़ी गूगल वर्क और मैपिंग, ठीक है, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस और थोड़े से तिकड़म, ये सारी चीज़ें लगाई जाती हैं, उसके बाद ये नोट्स बनाए जाते हैं, ठीक है। तो एफर्ट को ज़रूर आप अप्रिशिएट करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। शुरू करते हैं बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह। मेनली इसमें जो है हमारा अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह के बारे में इन्होंने बताया है, ठीक है, और जो कि 10 डिग्री चैनल के द्वारा सेपरेट होता है। 10 डिग्री चैनल कहाँ पे है, ठीक है, इसका कहने का मतलब ये है कि 10 डिग्री जो नॉर्थ लैटिट्यूड है, 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, वो अंडमान और निकोबार के बीच में आता है, ठीक है। और ज़्यादा प्रिसाइज करें तो लघु अंडमान, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में है, ठीक है। और लघु अंडमान और बाकी अंडमान के बीच में है डंकन पैसेज। तो ये दो तीन चीज़ें आप देख लें। और इसकी जो कैपिटल है वो पोर्ट ब्लेयर है। और इस जो चैनल की लंबाई है लगभग 140, 150 किलोमीटर चौड़ाई, ठीक है। ये हमने बताया 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बाद का मतलब है 10 डिग्री चैनल। अंडमान द्वीप समूह का सर्वोच्च जो शिखर है सैडल पीक है, इसका नाम सैडल पीक है, ठीक है, जो कि उत्तरी अंडमान में सबसे ऊंचा, सबसे ऊपरी, सबसे उत्तरी, ठीक है, सैडल पीक तो उत्तरी अंडमान में। इस तरीके से आप जान सकते हैं कि उत्तरी अंडमान में सैडल पीक है सबसे ऊंचा, सबसे उत्तरी, ठीक है। 732 मीटर है इसकी जो हाइट है। एंड निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर जो है, ये तो आ, मतलब पूरे अंडमान और निकोबार का हो गया सैडल पीक, और निकोबार द्वीप समूह का जो हो गया वो माउंट थुलियर है, जो कि 642 मीटर है। और ये कहाँ पर है, ग्रेट निकोबार पर, ठीक है। ग्रेट निकोबार क्या है, सबसे दक्षिणी द्वीप समूह है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का, ठीक है। इसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 836 द्वीप है कुल मिला के, जिसमें से अट्ठा-, अड़तीस अस्थायी रूप से आवासित हैं। 38 में से ये 10 आवासित जो हैं निकोबार में आते हैं, बाकी 28 जो है आवासित आइलैंड है वो अंडमान द्वीप समूह में आते हैं। टोटल 836 द्वीप हैं, जिसमें से सिर्फ 38 आवासित हैं, ठीक है। एक अच्छा सा मैप है, इसमें हम थोड़ा मैप को एक बार देख लेते हैं कि यहाँ पर हो गया हमारा सैडल पीक जो कि नॉर्थ अंडमान में है, ठीक है। और फिर हो गया पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर कहाँ पे है?
लोअर अंडमान यानी कि साउथ अंडमान में, ठीक है। पोर्ट ब्लेयर इनकी कैपिटल है। उसके बाद लिटिल अंडमान, फिर डंकन पैसेज हो जाएगा, फिर car Andaman, car Nicobar, sorry sorry ये जो कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में है, ये है ten degree channel. Little Andaman और साउथ अंडमान के बीच में है डंकन पैसेज, ठीक है। और सबसे जो दक्षिणी पॉइंट है, दक्षिणी द्वीप समूह है वो ग्रेट निकोबार है, ठीक है। बैरन द्वीप, बैरन आइलैंड जो है बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर में है, ठीक है। बैरन आइलैंड है एक मतलब सक्रिय ज्वालामुखी है, अभी कह सकते हैं। इंडिया और जो साउथ एशिया है, इंडिया और साउथ एशिया में अकेला इकलौता सक्रिय ज्वालामुखी है ये बैरन द्वीप, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये बैरन आइलैंड है जो कि मध्य अंडमान में अवस्थित है, ठीक है। और उसी के नॉर्थ में है नारकोंडम आइलैंड जो कि सुसुप्त ज्वालामुखी है, ठीक है। तो अंडमान सागर में दो आइलैंड है ज्वालामुखी वाले, जो कि बैरन है। बैरन मतलब कि वही है बंजर ज़मीन, जहाँ पे ज्वालामुखी जागृत रहेगा, सक्रिय रहेगा, वहाँ पर तो ज़मीन बंजर ही रहेगी ना, बैरन ही रहेगी, ठीक है। इसलिए जागृत ज्वालामुखी है। तो नारकोंडम ये जो सुसुप्त ज्वालामुखी है, लेकिन नारकोंडम नॉर्थ में है, नॉर्थ में है, नॉर्थ अंडमान में है, और बैरन जो है मिडिल अंडमान में है। अंडमान द्वीपों की उत्पत्ति तृतीयक पर्वत श्रेणी अराकान योमा के विस्तार से हुई है। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, थोड़ा सा रेयर है, जल्दी एक्सप्लेनेशन कहीं देखने को नहीं मिलता। अराकान योमा, अराकान योमा क्या है? जो हमारा नॉर्थ ईस्ट में बंगाल का ब्रांच आया है, उसका हिमालय का ब्रांच आया है ना, हिमालयन श्रेणी का पार्ट है ये अराकान योमा। ये इस तरीके से फैला हुआ है, इंडिया और म्यांमार के बॉर्डर पर है, बांग्लादेश के बॉर्डर पर है। और इसी का सदर्न एक्सटेंशन, साउथ तरफ जो इसका दक्षिणी विस्तार है, वही हमारा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बन जाता है, ठीक है। अराकान योमा, इसमें बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, शैल इस द्वीप की प्रमुख चट्टानें हैं। दक्षिण अंडमान एवं ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में स्थित बांडूर समुद्री जैव मंडलीय प्रारक्षित क्षेत्र, बांडूर मरीन बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। किस लिए फेमस है? जाइंट रॉबर क्रैब, बृहत्काय रॉबर के केकड़े, जो दुनिया के सबसे बड़े और दुर्लभ केकड़े हैं, उसके लिए Bandur marine biosphere reserve famous है। अब ये एक मैप इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बांडूर बायोस्फीयर रिजर्व जो है पहले नाम था, उसका अब नाम हो गया है Mahatma Gandhi national marine national park. इसके साथ ही साथ हम जो अंडमान और निकोबार में सारे नेशनल पार्क हैं उनको देख लेते हैं। तो सबसे नॉर्थ में जो हो जाएगा Narcondam island wild life sanctuary, Narcondam सबसे नॉर्थ में। उसके बाद सैडल पीक नेशनल पार्क, तो सैडल पीक इनका सबसे ऊंचा पीक भी है और नेशनल पार्क भी है। उसके बाद middle button island national park, उसके साउथ में North Button Island National Park, उसके साउथ में बैरन सॉरी बैरन आइलैंड जो है वो सैडल पीक के साउथ में है। उसके साउथ में मिडिल बटन आइलैंड, फिर मिडिल बटन आइलैंड के साउथ में नॉर्थ बटन आइलैंड, ठीक है, और उसके साउथ में साउथ बटन आइलैंड। तो ऑब्वियसली एक्चुअली इनका जो सीरियल होना चाहिए, थोड़ा सा इसमें करेक्शन होना चाहिए कि नॉर्थ बटन आइलैंड जो है वो नॉर्थ में है, फिर middle middle Button Island middle में है, और फिर साउथ बटन आइलैंड साउथ में है। तो इस तरीके से तीन तो बटन आइलैंड हो गए इनके जो नेशनल पार्क हैं, ठीक है। Rani Jhansi Rani Jhansi marine national park ये भी है। उसके साथ में Mount Harriet National Park important है, सवाल पूछा गया इससे। Mahatma Gandhi marine national park, ठीक है। तो ये हो गया कि one two three four five six and seven, seven जो नेशनल पार्क हैं, मरीन नेशनल पार्क हैं, वो अंडमान में है। और निकोबार में कौन कौन सा? Campbell National Park, Campbell Bay और गलाथिया बे नेशनल पार्क, ठीक है। तो निकोबार में दो हो गए, तो कुल मिला के Campbell Bay, Galathea Bay National Park, कुल मिला के नौ नेशनल पार्क है जो कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित हैं। भारत के पूर्वी तट पर श्रीहरिकोटा, ठीक है, भारत के पूर्वी तट पर श्रीहरिकोटा आइलैंड है, ये आइलैंड, ठीक है, मतलब दोनों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। और इसके पश्चिम में, श्रीहरिकोटा आइलैंड के पश्चिम में जो है ये पुलिकट लेक है, ठीक है। पुलिकट लेक मतलब आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु दो स्टेट में फैला हुआ पुलकट लेक, जिसमें से 96 परसेंट इसका जो एरिया है वो आंध्र प्रदेश में है, फोर परसेंट थोड़ा सा कट गया है, फोर परसेंट तमिलनाडु में कट गया, इसलिए पुलिकट हो गया, ठीक है। और बे ऑफ बंगाल को ये जो श्रीहरिकोटा आइलैंड है इससे पुलकट लेक से अलग करता है। श्रीहरिकोटा आइलैंड पर ही सतीश धवन स्पेस सेंटर है, ठीक है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है। और अगला जो इम्पोर्टेंट आइलैंड है वो है हमारा राम सेतु। कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है राम सेतु, जो कि भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मनार द्वीप तक जाता हुआ एक उथला जलीय भाग है, ठीक है। राम सेतु क्या है? एक उथला जलीय भाग है जो कि भारत के पंबन द्वीप पर स्थित एक जो धनुष धनुषकोडी पॉइंट है वो उसका उत्तरी पॉइंट है। उसके साउथ में मनार, जो मनार द्वीप तक जो श्रीलंका का पार्ट है वहाँ तक जाता है। इस मैप में हम तो दो तीन चीज़ें और भी देख लेते हैं। ये हो गया हमारा पाक स्ट्रेट, ठीक है, पाक जल डमरूमध, पाक बे, गल्फ ऑफ मनार, ठीक है। और ये proposed Sethusamudram ship canal S S C, ठीक है। पहले मतलब जो हमारा समुद्री मार्ग से शिपिंग होती है, आयात निर्यात होता है, वो इस तरीके से घूम के आना जाना पड़ता है। तो यहाँ पर बीच में एक कनाल बनाने का सोचा जा रहा है जिसका नाम पड़ेगा Sethu Samudram ship canal, S S C, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण जल संधियाँ स्टेट्स चैनल देख लेते हैं, जिसमें से एट डिग्री चैनल अभी अगले चैप्टर में आपको पता चलेगा मिनिकॉय और मालदीव के बीच में है। ये हो गया एट डिग्री चैनल, ये हो गया मिनिकॉय और ये हो गया मालदीव, ठीक है, मालदीव हो गया। नाइन डिग्री चैनल कहाँ होगा, ये एट डिग्री होगा तो इसके ऊपर नाइन डिग्री चैनल हो गया, तो ये माल मिनिकॉय हो गया। इसके ऊपर जो है पूरा लक्षद्वीप है, तो लक्षद्वीप का ही पार्ट है मिनिकॉय, लेकिन मिनिकॉय को पूरे लक्षद्वीप से अलग करने वाला जो चैनल है वो नाइन डिग्री चैनल है, ठीक है। टेन डिग्री चैनल हमने देखा ही लघु अंडमान व कार निकोबार के मध्य में है, या यूँ कहें कि अंडमान और निकोबार के द्वीप द्वीप के बीच में है। डंकन पैसेज हमने देखा कि लघु अंडमान और दक्षिण अंडमान के बीच में है, ठीक है। तो इस lesser Andaman and south Andaman के बीच में है Duncan passage. Coco channel, Coco द्वीप म्यांमार व उत्तरी अंडमान के बीच में है, ठीक है। पाक स्ट्रेट हमने अभी डिस्कस किया, तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में है। मनार की खाड़ी तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में है। कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। बैरन द्वीप ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो भारतीय राज्य क्षेत्र में अवस्थित है, ठीक है। बैरन द्वीप सक्रिय ज्वालामुखी जो भारतीय राज्य क्षेत्र में अवस्थित है, ये एकदम सही बात है। बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार के लगभग 140 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। ये ग्रेट निकोबार में नहीं है, ये तो आ, मतलब अंडमान का पार्ट है ना, मिडिल अंडमान में है, ठीक है, बैरन द्वीप। ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ग्रेट निकोबार तो सबसे दक्षिणी पॉइंट है, जबकि बैरन द्वीप जो है मिडिल अंडमान में है और सक्रिय ज्वालामुखी है इंडिया का और साउथ एशिया का पूरा इकलौता। पिछली बार बैरन द्वीप ज्वालामुखी 1991 में उद्गार हुआ था, तब से निष्क्रिय बना हुआ। ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। ये देखिए I S 2018 का सवाल है। कभी कभी I S वाले भी कुछ चीज़ें रिपीट करते हैं, जैसे कि ये सवाल और भी बार पूछा गया है। यहाँ पे देखेंगे UPPCS 2015 में पूछा गया था कि भारत में कौन सा ज्वालामुखी द्वीप है, तो वो है बैरन द्वीप। और नारकोंडम द्वीप जो है वो है सुषुप्त ज्वालामुखी। फिर से हम लोग एक बार मैप में देखेंगे, ये हो गया हमारा नारकोंडम आइलैंड जो कि नॉर्थ अंडमान में है, और ये हो गया पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, जो कि साउथ अंडमान में है। बीच में पड़ गया हमारा बैरन आइलैंड जो कि मिडिल अंडमान में है, ठीक है। डंकन पैसेज साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है। उसके बाद उसके साउथ में है टेन डिग्री चैनल जो कि कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में है। श्री हरिकोटा द्वीप अवस्थित है पुलिकट, पुलीकट दो राज्यों में है, तो कट गया थोड़ा सा, ठीक है। चिल्का जो है उड़ीसा के पास है, उड़ीसा पर है।
और इसी श्रीहरिकोटा द्वीप पर ही अवस्थित हमारा Satish Dhawan space centre. Okay, Ram Setu, Ram Setu के बारे में पूछा है कि कहाँ से शुरू होता है, इसलिए ये धनुषकोडी इंपॉर्टेंट हो जाता है। धनुषकोडी पंबन द्वीप पर है, पंबन द्वीप का सबसे आखिरी पॉइंट है जहाँ से हमारा राम सेतु स्टार्ट होता है और श्रीलंका के मनार द्वीप तक जाता है। ये हो गया पाक स्ट्रेट, ठीक है। ये हमारा देखिए पंबन आइलैंड, ये हो गया पंबन आइलैंड, ठीक है। इसी पर है रामेश्वरम भी इसी पर है, धनुषकोडी से स्टार्ट होता हुआ। इस मैप को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और अगर आपको मैप की अच्छी जानकारी नहीं तो आप इसको नहीं कर पाते। तो इसका आंसर तो वैसे सुमात्रा है, ठीक है, लेकिन ध्यान देने वाली बात है, पूछ रहा है कि ग्रेट निकोबार के सबसे निकट कौन है, तो वो है सुमात्रा आइलैंड, ठीक है। सुमात्रा आइलैंड किसका आइलैंड है? इंडोनेशिया का आइलैंड है, ठीक है, इंडोनेशिया का आइलैंड है। हम थोड़ा इसको मैप के साथ देखेंगे ताकि बाकी जो आइलैंड है वो भी क्लियर हो जाए, ठीक है। ये हो गया इंडोनेशिया का सुमात्रा आइलैंड। तो आपको पता है कि यहाँ पर देखिए अंडमान सी दिख रहा है, ये अंडमान सी दिख रहा है, ठीक है, ये अंडमान सी हो गया, ये हो गया सुमात्रा आइलैंड, तो सबसे पास में यही है, ये स्टेट ऑफ मलक्का हो गया, ठीक है। उसके सुमात्रा आइलैंड के साउथ में है जावा आइलैंड, जो कि ऑप्शन में दिया हुआ था। बोर्नियो आइलैंड यहाँ पर हो गया, जो कि उनका कालीमंटन पर स्थित है, ठीक है। और ये हो गया सुलावेसी आइलैंड। तो अगर वेस्ट टू ईस्ट इसका ऑर्डर देखें तो पहले सुमात्रा हो जाएगा, फिर जावा हो जाएगा, फिर जो है बोर्नियो आइलैंड हो जाएगा, फिर जो है सुलावेसी आइलैंड हो जाएगा, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ की बता देते हैं इंडोनेशिया के बारे में, इनके जो प्रेसिडेंट हैं जोको विडोडो साहब, उन्होंने डिसाइड किया है कि इसकी जो कैपिटल है इंडोनेशिया की जकार्ता, वहाँ से हटा के इसको बोर्नियो आइलैंड पर नुसंतारा इनकी कैपिटल बनाएगा, नुसंतारा कैपिटल, ठीक है, बोर्नियो आइलैंड पर बनेगा। इसका कारण ये है कि एक तो जकार्ता आइलैंड थोड़ा सा क्लाइमेट चेंज की वजह से जो है डूब रहा है, ठीक है, और साथ ही साथ ज़्यादा कंजेस्टेड हो गया, बहुत ज़्यादा हाउसिंग हो गई यहाँ पर, ज़्यादा घर बन गए हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से बोर्नियो आइलैंड पर ये अपना कैपिटल शिफ्ट करना चाह रहे हैं कब तक, ट्वेंटी फोर्टी फाइव तक, दो हज़ार पैंतालीस तक। तो करंटली अभी इसका जकार्ता जो है कैपिटल है इंडोनेशिया का, ठीक है। इसी बहाने इनका बोर्नियो आइलैंड भी डेवलप हो जाएगा। Nusantara is the propose capital of Indonesia, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से आपने देखा। और अगर इस मैप में हम देखें थोड़ा सा तो यहाँ से पता चल जाता है कि हमारा अंडमान पूरा है और ये हो गया जकार्ता, ओ सॉरी सुमात्रा, ठीक है, जकार्ता इनकी कैपिटल है।
Moving on to the next question that is Andaman और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर, इसको हिंदी में पल्याड़ द्वीप बोलते हैं, पल्याड़ शिखर, ठीक है। सैडल पीक कहाँ पे है? तो वो है हमारे उत्तरी अंडमान में। हमने बताया सबसे उत्तरी पॉइंट है तो उत्तरी अंडमान में है। ओके, बेसिक सी बात हो गई। दस डिग्री चैनल हमने कहा था ना कितनी बार पूछा गया, ये एक तो यूपी पीसीएस पूछा गया 2005 में, ठीक है। अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है, या यूँ कहें कि जो लिटिल अंडमान है वो कार टेन डिग्री चैनल हो गया, ये लिटिल अंडमान हो गया और ये हो गया कार निकोबार, ठीक है, उनके बीच में है, तो एक ही बात हुई दोनों। दस अंश जलमार्ग, अगर हमने UPPCS 2005 का क्वेश्चन किया तो कभी कभी Ias वाले भी रिपीट कर देते, 2014 में सेम क्वेश्चन पूछ लिया गया था, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अब अगला जो आइलैंड है, द्वीप समूह है, वो है अरब सागर के आइलैंड, अरेबियन सी आइलैंड, ठीक है। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है लक्षद्वीप, ठीक है, जो कि मालाबार तट के पश्चिम में स्थित है। ये हो गया हमारा मालाबार तट, यहाँ पर हो गया लक्षद्वीप आइलैंड, तो इसके पश्चिम में स्थित है, लगभग 220 से 240 किलोमीटर की दूरी पर, ठीक है, केरल के को, कोची कोट से, तट से, ठीक है, कोस्ट से। इसकी कुल, इसका जो कुल क्षेत्रफल है 32 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। अच्छा, ये जो लक्षद्वीप नाम है ये 1973 में इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया, लकादीव, मिनिकॉय और अमीनदीवी को मिलाकर, ठीक है। इसको एक, इसके पीछे एक और इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है, वो ये, इसका नाम रखा गया लक्षद्वीप। इसका जो अमनदीवी है सबसे उत्तरी द्वीप समूह है, सबसे उत्तरी द्वीप समूह लक्ष लक्षद्वीप का क्या है, अमीन दीवी। सबसे दक्षिणी द्वीप समूह है मिनिकॉय। तो बीच में जो फंस गया लक्का द्वीप, इसलिए उन्होंने कहा ना तो दक्षिणी उत्तरी का सुनेंगे अमीन दीवी का, और ना दक्षिणी मिनिकॉय का सुनेंगे, हम रखेंगे बीच वाले लक्का द्वीप का, ठीक है। तो इधर उधर नहीं रहेगा। इस तरीके से आप याद करें कि अमीन दीवी सबसे इनका उत्तरी आइलैंड ग्रुप है, मिनिकॉय सबसे दक्षिणी, बीच में लक्का द्वीप है, जो कि 1973 में इसका नामकरण किया गया लक्षद्वीप के नाम, लक्का द्वीप के नाम पर लक्षद्वीप कर दिया गया। 1973 में दो तीन और इम्पोर्टेंट इवेंट्स हुए जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया, ठीक है। Wild life conservation act, wild life protection act शायद, सॉरी डब्ल्यू पी ए, ठीक है, जो कि 1972 का एक्ट है, उसमें लॉन्च किया गया, ठीक, उसके अंतर्गत। और इस कहाँ पे लॉन्च किया गया था, जो हमारा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, सबसे पहला टाइगर रिजर्व है, इसी को हैली नेशनल पार्क भी बोला जाता है, ठीक है। कहाँ पे है, उत्तराखंड में, उत्तराखंड के नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है, okay. NATCA national tiger conservation authority इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, ओके। और दूसरा जो मेन इवेंट हुआ था 1973 में वो है।
जो आ, कौन सी Kesavananda Bharati Kesavananda Bharati versus Kerala state का जो केस हुआ था, जिसके बेस पर basic structure of Indian constitution या संविधान का आधारभूत ढांचा का कॉन्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट ने ईजाद किया था। ठीक है, मतलब उन्होंने पार्लियामेंट को बताया था आप कुछ भी अमेंड कर सकते हैं, अमेंडमेंट कर सकते हैं, संविधान संशोधन कर सकते हैं, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको न टच करिए। ठीक है, लक्षद्वीप में कुल द्वीपों की संख्या जो है छत्तीस है। ठीक है, अंडमान निकोबार में एट हंड्रेड थर्टी प्लस है और इसमें जो है कुल मिला के छत्तीस है, और अंडमान निकोबार में थर्टी एट तो पूरा आवासित है जिसमें लोग रहते हैं। तो इसका एरिया बत्तीस वर्ग किलोमीटर है और कुल द्वीप जो है छत्तीस छत्तीस हैं। तो कुल मिला के एक किलोमीटर एरिया भी एक द्वीप को नहीं मिल रहा है। सबसे उत्तरी द्वीप को अमीन देवी, सबसे दक्षिणी द्वीप को मिनकॉय मिनकॉय कहते हैं। मिनकॉय शेष द्वीप समूह से नौ डिग्री चैनल द्वारा सेपरेट होता है, ये हमने पहले डिस्कस कर दिया था। थोड़ा मैप में भी इसको देख लेते हैं। ये हो गया मिनिकॉय और ये हो गया नाइन डिग्री चैनल। ठीक है, नाइन डिग्री चैनल हो गया। तो बाकी लक्षद्वीप हो गया पूरा, ये हो गया अकेला मिनिकॉय, जो कि लक्षद्वीप का दूसरा सेकंड सबसे बड़ा जो है आइलैंड है। तो सबसे बड़ा कौन सा है? पहला एंड्रॉट, एंड्रॉट है या एंड्रॉट इसे बोलते हैं। ये लक्षद्वीप द्वीप समूह का सबसे बड़ा आइलैंड है और मिनिकॉय जो है वो दूसरा सबसे बड़ा है। ठीक है, और कावराती, ये रहा कावराती कैपिटल, ये इसकी कैपिटल है। ठीक है, पित्ती भक्सी, यहाँ पे देखें आप, ये है पित्ती भक्सी, ये वाला, ये यहाँ पर जो है एक पक्षी अभ्यारण्य है। ठीक है, बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो ये पित्ती माने पक्षी, ऐसे करके आप याद सकते कर सकते हैं। साथ ही साथ कालपेनी हो गया, कपाती हो गया, अगाती हो गया। ठीक है, ये सारे आइलैंड इनके इम्पोर्टेंट हैं। कावराती इसका कैपिटल जो कि कावराती पर है। ठीक है, अच्छा ये नाइन डिग्री चैनल हो गया। नाइन नाइन डिग्री चैनल जो है मिनिकॉय को शेष द्वीपों से अलग करता है और एट डिग्री चैनल जो इसके साउथ में है वो मिनिकॉय को मालदीव से अलग करता है। ठीक है, तो लक्षद्वीप आइलैंड जो है मालदीव से एट डिग्री चैनल द्वारा सेपरेट है। आगे बढ़ते हैं, देखेंगे एलिफेंटा द्वीप, जो कि मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूर पूर्व पर स्थित है। ठीक है, पूर्व पर ये हो गया एलिफेंटा आइलैंड, ये हो गया हमारा गेटवे ऑफ इंडिया। ठीक है, तो यहाँ पर पूर्व पर स्थित है। उसी तरीके से आप जानते हैं अजंता केव्स, अजंता की पहाड़ियाँ, ये भी महाराष्ट्र में हैं। एलोरा की गुफाएं, ये भी महाराष्ट्र में हैं। ठीक है, ये अजंता एलोरा की गुफाएं जो हैं बुद्धिज़्म और आ, क्या बोलते हैं उसके लिए, जैनिज्म, इनके बिहार, ठीक है, बिहार और वो सब चीज़ें बनाने के लिए भी थोड़ा इनके इनके केव्स जो हैं उसमें ये सब भी पाए जाते हैं। और साथ ही साथ वैष्णव धर्म की कुछ गुफाएं और कुछ चलचित्र वहाँ पे मिलते हैं। सालसेट द्वीप, तो कुल मिला के एलिफेंटा, एलोरा और अजंता ऐसे जो ये नाम ये सब महाराष्ट्र में है। सालसेट द्वीप एक काफ़ी इम्पोर्टेंट द्वीप है जिस पर कि इंडिया का मुंबई और थाने डिस्ट्रिक्ट जो इसी द्वीप पर अवस्थित हैं, ठीक है। पश्चिम तटीय महाराष्ट्र राज्य में स्थित है सालसेट द्वीप और इंडिया का सबसे जो है घना बसा हुआ द्वीप है। कुछ ऑफशोर आइलैंड, अब तटीय आइलैंड के बारे में देख लेते हैं। गंगा के डेल्टा प्रदेशों, भारत के पूर्वी एवं पश्चिमी तटों तथा मन्नार की खाड़ी में अनेक द्वीप स्थित है। इन द्वीपों में पीरम, ये द्वीप कभी कभार करके ऐसे मतलब क्वेश्चंस में पूछे गए, इसलिए एक बार आप देख लें, कुछ चीज़ें स्टिक हो जाएंगी दिमाग के साथ और कुछ क्वेश्चन करने से याद हो जाएगा। पीरम खंबात की खाड़ी में, फैसला काठियावाड़ दीव इम्पोर्टेंट है, दमन दीव का पार्ट है, ये कच्छ तट पर है, ठीक है। बैदा, नोरा, पीरतन, करुणभार ये सब कच्छ तट पर है। खड़ियाबेट, अलियाबेट ये नर्मदा तापी के मुहाने पर है। खलियाबेट, अलियाबेट कठियावाड़ में नहीं है, ये थोड़ा ध्यान दें। बुचर आइलैंड मुंबई में है, ठीक है। बुचर आइलैंड, करंजा, क्रॉस ये सब मुंबई में है। भटकल, पिजनका, सेंट मैरी मंगलोर तट के पास, अजी दीव गोवा तट के पास, वाइपिन कोची के पास, Wheeler Island A P J Abdul Kalam island जो कि ओडिशा के तट पर है, महानदी ब्राह्मणी के मुहाने पर। न्यू मूर आइलैंड, ठीक है, न्यू मूर आइलैंड एवं गंगा सागर जो कि वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। न्यू मूर आइलैंड बोल रहे हैं कि वो मतलब समुद्र में डूब रहा है, उस पर वहाँ पर जो म्यांमार से आए हुए शरणार्थी हैं, ठीक है, रोहिंग्या, उनको वहाँ पर बसाने की बात थी। गंगा सागर हर साल यहाँ पर एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, गंगा सागर में लोग नहाने जाते हैं, गंगा डेल्टा है ये, ठीक है। तो ये सब इम्पोर्टेंट है। कोरी क्रीक अथवा न्यूस्का एक ज्वारीय क्रीक है जो कि गुजरात में पाई जाती है, ठीक है। ये इम्पोर्टेंट है सर क्रीक, यहाँ पे देखिए सर क्रीक है जो कच्छ के रन में स्थित है। कच्छ का रन कहाँ पे है? गुजरात में है। ये एक 96 किलोमीटर लंबा एक दलदली मार्शी लैंड है, ठीक है, जो कि पाकिस्तान के सिंध प्रांत एवं भारत के गुजरात गुजरात प्रांत के बीच में, भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत, ये हो गया पाकिस्तान के सिंध प्रांत, ये हो गया इंडिया का गुजरात प्रांत, ये बीच में हो गया सर क्रीक, ठीक है। इसमें विवाद क्या है? विवाद ये है कि पाकिस्तान कहता है ये जो ग्रीन लाइन है, ये जो ग्रीन लाइन है यहाँ तक पाकिस्तान के एरिया है, जबकि इंडिया कहता है ये जो रेड लाइन है वो इंडिया का एरिया है, ठीक है। फिलहाल ये जो सर क्रीक है वो इंडिया के कंट्रोल में है, यही विवाद है।
निम्नलिखित में से कुछ क्वेश्चन हम देखेंगे जिसमें कि पूछ रहा है कौन लक्काद्वीप द्वीप समूह का अंग नहीं है। अब देखिए कितना आप याद करेंगे, लक्षद्वीप में कौन कौन सा आइलैंड है, कितना इंसान याद करे, तो इसको कॉमन सेंस से सॉल्व किया जा सकता था। कैसे? अगर आप इसीलिए बोलते हैं कि एक दो बार तो कम से कम नाम तो उनका पढ़ ही लीजिए, याद हो या ना हो। अगाती, कल्पेनी, कावरत्ती, थोड़ा सा इनसे जो है तिलनचोंग अलग लग रहा है, ठीक है, नहीं पता कि कौन किसका आइलैंड है, लेकिन तिलनचोंग जो है ये अलग लग रहा है, क्योंकि ये लग रहा है जैसे कि हमारे नॉर्थ ईस्ट का नेम हो या म्यांमार में जैसे नेम होते हैं या चाइनीज नेम टाइप का है, है ना, तिलनचोंग। तो चाइनीज साइड में या म्यांमार के साइड में हमारा आइलैंड कौन सा है? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है। तो तिलनचोंग जो है अंडमान निकोबार आइलैंड का पार्ट है। लक्षद्वीप का पार्ट कौन सा हो जाएगा? अगाती, कल्पेनी और कवराती। इसको हमने वैसे डिस्कस भी किया था, ठीक है। यहाँ पे देख लेंगे फिर से, एंड्रॉट सबसे बड़ा आइलैंड इनका, कल्पेनी, कावराती, अगाती, ठीक है। तो इस तरीके से कदमत, ये सब इसके आइलैंड है। और इसमें आप देखेंगे कि ये जो हो गया nine degree channel, nine degree channel Minicoy और बाकी लक्षद्वीप को अलग करता है, एट डिग्री चैनल मिनिकॉय और माले को अलग, मालदीव को अलग करता है। सामान्यतः एटोल्स पाए जाते हैं, प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं, ठीक है। तो वो पूरा लक्षद्वीप ही जो है एटोल्स का बना हुआ है, लक्षद्वीप ही इसका आंसर है। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है, हमने अभी डिस्कस किया, जिस पर कि मुंबई और थाने स्थित है, वो है सालसेट द्वीप, ठीक है। ये देखिए अभी जो ऑफशोर आइलैंड्स के बारे में हम देख रहे थे, तो इसमें से एक क्वेश्चन आया है UPPCS GIC 2010 में, वेयंत सयोधर, ठीक है, वेयंत सयोधर जो है वो कच्छ की खाड़ी में है। पिरम, पिरम जो है वो है खंबात की खाड़ी में, ठीक है, अभी हमने इसको डिस्कस किया था। द्वारका, द्वारका हो जाएगा हमारा अरब सागर तट पर, और दीव जो है काठियावाड़ तट पर हो जाएगा, ठीक है। आंसर इस तरीके से। कोरी क्रीक निवेशिका कहाँ पे है? कच्छ के रण में, ठीक है, कच्छ के रण में अभी हमने देखा, गुजरात में। और द्वीपों का समूह लक्षद्वीप, ये प्रवाल उत्पत्ति का बेसिक सी बात है, इंपॉर्टेंट चीज़ इसका एक्सप्लेनेशन है कि हम जान लें कि भारत में प्रवाल भित्तियाँ कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, जैसे कि अंडमान निकोबार में, मनार की खाड़ी में, लक्षद्वीप में, मालवन आइलैंड जो है महाराष्ट्र में है, कच्छ की खाड़ी में, ठीक है। तो इस तरीके से द्वीप समूह पाए जाते हैं। That's all from this session. आशा करते हैं कि आपको चीज़ें कुछ ज़्यादा क्लियर हुई होंगी और इंटरेस्टिंग तरीके से और ईजी तरीके से समझ में आई होंगी मैप के थ्रू। जैसा भी लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर सीरीज़ पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। That's all from this session. मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद एंड थैंक यू.